नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि जो पशुधन प्रसार अधिकारी है, रेशम अधिदर्शक और जो अन्य पद हैं, उनके लिए उनकी आंसर की परसों निकल गई थी और आपको जिन क्वेश्चंस पे डाउट है आप उनके लिए ऑनलाइन ऑब्जेक्शन जो है रेज़ कर सकते हैं। इसके लिए आयोग ने अपनी वेबसाइट पे ऑब्जेक्शन का लिंक दिया है। जब आप अपनी वेबसाइट को ओपन, ukssc की वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आप यहाँ पे जब जाएंगे, इस वाले कॉर्नर में आपको दिखेगा कि answer key and online objection. जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आंसर की भी मिलेगी और इसका ऑनलाइन ऑब्जेक्शन भी आप रेज़ कर सकते हैं। आंसर की डाउनलोड करने के बाद जिन क्वेश्चंस पे आपको लगता है कि मुझे डाउट है, उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, उन क्वेश्चंस को यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे ऑनलाइन ऑनलाइन प्रत्यावेदन ऑब्जेक्शन हेतु क्लिक करें, तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नया पोर्टल खुलेगा। इस पोर्टल पे आप जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर, नाम डालना है और रोल नंबर नाम डालने के बाद रोल नंबर डालने के बाद आपको क्वेश्चन पूछेगा वो कि कुछ किस क्वेश्चन पे आप जो है ऑब्जेक्शन करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप अपना देख सकते हैं, रोल नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और जब आप इसको नेक्स्ट करेंगे तो क्वेश्चन नंबर पूछेगा आपको और वहाँ पे आपको अपना सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भी लगाना है कि आप किस आधार पे जो है उन क्वेश्चंस को जो है चैलेंज कर रहे हैं। आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के रूप में कोई भी एनसीईआरटी की बुक ले सकते हैं या कोई भी ऐसी बुक जिसमें I S, I B S N number होता है वो भी जो है वैलिड मानी जाएगी। सिर्फ एनसीईआरटी नहीं, कोई भी जो वैलिड बुक है जिसपे I B S N number होता है उसको भी आप जो है आधार बना सकते हैं। इस तरह से आप इस, इस क्वेश्चंस को देखें, जो भी आपको लगता है, जो भी क्वेश्चंस आपको लगते हैं उन पे आप ज़रूर ऑब्जेक्शन कीजिए। और 16 तारीख तक, 16 फरवरी तक इसमें ऑब्जेक्शन की डेट है, उसके बाद ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर सकते आप। तो जो भी क्वेश्चन आपको लगते हैं कि ये सही नहीं है उन्हें आप ज़रूर करें, उन्हें आप ज़रूर जो है ऑब्जेक्शन उन पे लगाएं और ऑनलाइन इसके लिए आवेदन करें। बाकी आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं आप कमेंट में करें। Thank you so much, God bless.